Hello friends, welcome to my channel. मैं Sabita Chakarbarty. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। आज मैं आप सबके साथ एक ब्रोकली की एक नई रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। हर बार की तरह इस बार भी आप सबको ये रेसिपी बहुत ही पसंद आएंगे। पसंद आए तो please don't forget to like, share and subscribe. चलिए फिर शुरू करते हैं मज़ेदार रेसिपी।
आज मैं आप सबके साथ ब्रोकली की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो कि सिंपल मसालों से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सब्ज़ी बनने वाला है।
ब्रोकली बनाने के लिए पहले हमें ब्रोकली को बॉईल करना होगा। यहाँ पे 250 ग्राम मैंने ब्रोकली लिया है और इसे एक पैन में ऐड करेंगे और उसमें हम लोग पानी ऐड करेंगे। पानी डालने के बाद उसमें हम लोग नमक ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून। ब्रोकली को बॉईल करने से इसमें जम्स वगैरह नहीं होते हैं। अगर कोई कीड़े वगैरह रहे तो फिर भी ये निकल जाएंगे, इसीलिए इसे बॉईल करना इम्पोर्टेंट है। इसे हमें दो से तीन मिनट के लिए बॉईल करना है। ये बॉईल हो चुके हैं और इसे हम लोग निकाल लेंगे। इसका पानी को स्ट्रेन कर लेंगे और एक प्लेट में निकाल लेंगे। देखिए मैंने सारे ब्रोकली को निकाल लिया है। फिर से एक पैन में हम लोग वन टीस्पून ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल गर्म होने पर हम लोग बॉईल किया हुआ ब्रोकली को ऐड कर देंगे और ब्रोकली को हम लोग फ्राई कर लेंगे। ब्रोकली को फ्राई करने से इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। अगर आप फ्राई नहीं करना चाहते हैं तो आप इस प्रोसेस को स्किप भी कर सकते हैं। हल्का सा इसका कलर जैसे चेंज हो जाए तो फिर हम लोग इसे निकाल लेंगे। इसे हम लोग दो से तीन मिनट के लिए फ्राई किया है। इसका हल्का सा कलर चेंज हो चुका है, आप देख सकते हैं। अब हम लोग इसी पैन में फिर से एक बड़ा चम्मच ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल डालने के बाद इसमें जीरा वन टीस्पून ऐड करेंगे और एक तेज़पत्ता ऐड कर दे, ऐड कर देंगे। जीरा जैसे ही हमारा रोस्ट हो जाए तब हम लोग प्याज के स्लाइसेस ऐड कर देंगे। यहाँ पे एक बड़ा साइज़ का मैंने प्याज लिया है और इसे इस तरह से स्लाइस में कट कर लिए हैं और इसे फ्राई कर लेंगे।
देखिए प्याज हमारे फ्राई हो चुके हैं। इसे बहुत बहुत ज़्यादा मैंने फ्राई नहीं किया है, हल्का सा कलर चेंज होने तक मैंने फ्राई किया है। और इसमें मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट वन टीस्पून ऐड कर दिया है और इसे भी अच्छे से प्याज के साथ भूनना है ताकि इसका कच्चापन ना रहे और प्याज भी अच्छे से फ्राई हो जाए। सारी चीज़ें अच्छे से फ्राई होने के बाद दो टमाटर की मैंने पेस्ट ऐड कर दिए हैं। और टमाटर डालने के बाद हमें नमक ऐड कर देना है टेस्ट के अकॉर्डिंग। फिर हल्दी पाउडर वन टीस्पून, लाल मिर्च पाउडर वन टीस्पून, जीरा पाउडर वन टीस्पून और धनिया पाउडर वन टीस्पून। सारे मसाले ऐड करने के बाद इसे अच्छे से भूनना है मसाले को। हमें मसाले को तब तक भूनना है जब तक इसका ऑयल सेपरेट ना होने लगे। देखिए मसाले से ऑयल सेपरेट होने लगा है, आप देख सकते हैं किनारे किनारे ऑयल निकल आए हैं। देखिए अब हम लोग फ्राई किया हुआ ब्रोकली को ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मसाले के साथ मिक्स कर लेंगे। देखिए मिक्स हो चुका है। अब हम लोग इसे ग्रेवी के अनुसार पानी ऐड करेंगे। और इसे मिला देंगे और इसे कवर करके दो तीन मिनट के लिए कुक करेंगे। दो तीन मिनट के बाद देख सकते हैं ब्रोकली हमारे अच्छे से कुक हो चुके हैं, क्योंकि हमने बॉईल भी किया था, फ्राई भी किया था। इसे कुक होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, तो ये अच्छे से कुक हो चुके हैं। हमने लो फ्लेम पे कुक किया है दो तीन मिनट के लिए और हम लोग लास्ट में गरम मसाला ऐड कर देंगे और बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता ऐड कर देंगे। बस ब्रोकली की सब्ज़ी हमारी रेडी हो चुकी है।
अगर ये रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें और फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye.